नमस्कार आदाब, मैं अजीम तांबोली, आप देख रहे हैं YSR NEWS. महिला बाल कल्याण की सभापति और नगर सेविका दीपिका अरोरा इस वक्त हमारे साथ में है। दीपिका अरोरा जी, किस तरह से आपका ये कार्यकाल रहा महिला बाल कल्याण समिति का?
नमस्कार। बहुत बहुत शुक्रिया अजीम जी कि आ, महिला बाल कल्याण सभापति होने के नाते जो कोई कार्यकाल समिति के साथ मिलकर के मैंने किया उसे आज आपने सराहा और आज यहाँ पर आप आए हैं, उसका बहुत बहुत शुक्रिया। तो बस यही कहूँगी कि ये अहवाल 2018-19 का जो कार्यकाल रहा है हमारा उसके बारे में है। जो किताब में आ, काम है, कहते हैं तस्वीरें झूठ नहीं बोला करती, इसीलिए तस्वीरों के माध्यम से कुछ काम हमने दर्शाने की कोशिश की है। बस यही कहूँगी कि ये कुछ काम है। हमारा जो मिशन था, मोटिव था, वो बहुत बड़ा था और कहीं ना कहीं ये बहुत ही आ, मेरे लिए गर्व की बात हो गई है कि आ, जो मुद्दा मैं लेकर के आई थी, पॉलिटिक्स मेरे राह में अपने आप आया है और पॉलिटिक्स ना करते हुए हमेशा सोशल सर्विस को मैंने एक तवज्जो दी थी। तो एक माध्यम जो मुझे बनाया गया भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, आज हेमंत म्हात्रे जी का अध्यक्ष हैं वो हमारी पार्टी के, माजी आमदार श्री नरेंद्र मेहता जी, और उस वक्त की जो महापौर थी जिन्होंने हमारे सारे काम में हमारी सहायता की, हमें गाइड करते रहे, उन सबका धन्यवाद करते हुए और आज प्रेजेंटली हमारी पार्टी की जो मेयर मैडम है ज्योत्सना हसनाले जी, उनके साथ में मिलकर के हमने इस किताब का विमोचन किया है। तो इसके लिए मैं चाहूँगी कि आप गो थ्रू करें और जो कुछ हमसे आगे भी बन पड़ेगा हम करते रहेंगे।
मैडम, किस तरह की आपने योजना यहाँ पर स्टार्ट की थी? ऐसे सभापति तो काफ़ी बहुत सारे लोग बने हैं, लेकिन ऐसा क्या नया आपने इस समिति द्वारा किया है?
अजीम जी, ये बोलना चाहूँगी कि आ, आ, मैं सभापति होने से पहले तीन चार साल मुझे मौका मिला एज अ सदस्य, मैंने महिला बाल कल्याण समिति में एज अ मेंबर काम किया है और बहुत ही करीबी से मैंने जाना कि लोगों और स्कीम्स तो बनती हैं पर कहीं ना कहीं वो बुक्स में ही रह जाती हैं, एक्चुअल यूज़र्स तक नहीं पहुंचती। तो पहले एक्चुअल यूज़र्स तक कैसे पहुंचाना है, उसका ब्रिज बनने का, माध्यम बनने का बहुत स्ट्रांगली मैंने निर्णय लिया था कि जो भी समिति काम करेगी एक्चुअल यूज़र्स के हक में करेगी और उन्हें क्या चाहिए उस तरह का काम करेगी। तो जैसे कि हमें पता चला कि कई बच्चे हैं जो बहुत एजुकेशन में अच्छे होते हैं पर कहीं ना कहीं घर की परिस्थितियों के कारण उन्हें वो नहीं मिल पाता। तो ऐसे स्कीम्स तो बनी पर ये बुक्स में ही छप कर के माहिती बुक्स में रह गई। तो वो अवेयरनेस क्रिएट करने का काम ये समिति ने बखूबी किया है और सभी मेंबर्स ने मेरा इसमें साथ दिया। फेसबुक के माध्यम से सेमिनार्स के माध्यम से जहाँ कहीं भी हम प्रोग्राम्स में भी पर्सनली भी जाते थे, वहाँ पर भी हम लोग लोगों को ये बताते थे कि आपको नहीं, शायद आपके पड़ोसी, शायद आपके मोहल्ले, शायद मीरा भाईंदर की कोई भी महिला को इस तरह की प्रॉब्लम अगर है तो समिति उसको हेल्प कर सकती है, तो आप आगे बढ़ कर के आई। तो फीस देने का जो काम है, एजुकेशन फंड, आज आप मानेंगे नहीं, पंद्रह लाख रुपए का फंड हमने एक सौ सोलह लोगों के महिलाओं के बीच में, विधवा महिलाओं की, बच्चियों की, बच्चों की पढ़ाई के लिए हमने ये फंड एक साल के अंदर दिया है। तो आप मान सकते हैं कि वो 116 लोग हमें किस तरह से इस बार दुआएं दे रहे होंगे और सोच रहे होंगे कि शायद मुझे ऐसा लगता है कि एक ना एक की पढ़ाई छूटने वाली होगी और शायद हमने वो पढ़ाई कराने से, उनको छोड़ने से बचा लिया है। तो मेरे लिए यही काम बहुत सराहनीय है।
मैडम, मीरा भाईंदर शहर में भी आपने काफ़ी जगह हेल्प किया, किस किस किन किन परिसरों में आपने आपके समिति द्वारा हेल्प किया?
जी, मीरा भाईंदर के पूरे क्षेत्र में ही हमने काम किया है। कोड़ी समाज एक बहुत बड़ा महत्व यहाँ पर रखता है, महाराष्ट्र है और यहाँ पर बोलते हैं भूमिपुत्र मराठी माने जाते हैं। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता था कि क्योंकि उत्तन गांव और ये दूर पड़ता था तो वो लोग बल्क में हमारे पास नहीं आ पाते थे, तो हमने आरोग्य शिविर वहीं पर जाकर के उनके कोड़ी भवन में ही आरोग्य शिविर आयोजित किया। कोड़ी समाज या उत्तन गांव में जाकर के भी इस तरह की महिलाओं को हमने हेल्प किया है। ओवरऑल अगर आप देखेंगे कैंसर पेशेंट्स जो हैं, तो अगर कोई महिला कैंसर पीड़ित है और खर्च नहीं उठा सकते हैं तो बाकायदा उनकी रिपोर्ट्स लेकर के और उस तरह के कम से कम 26 से I think it is 26 लोगों को हमने उस तरह से 5 लाख की राशि से मदद की है और घर घर में ये पहुंची है। ऐसा नहीं कि बस इस it was on the books, एक एक लाभार्थी तक ये लाभ पहुंचाए गए हैं। तो ये आ, काम किए गए। स्पोर्ट्स कोटा में अगर आप देखें तो आ, कुछ बच्चे ऐसे थे जो जाना चाहते थे, तो समाज कल्याण के साथ में जुड़ करके, क्योंकि मैं मानती हूँ जब तक कि आपका रिलेशन इंट्रा डिपार्टमेंटल और इंटर डिपार्टमेंटल ये दोनों जब तक संयम नहीं बनेगा तब तक वो एक्चुअल यूज़र तक हम बेनिफिट नहीं करा पाएंगे। तो मेरा काम था जिस डिपार्टमेंट में फ़ायदा होता है उस डिपार्टमेंट को एज सभापति अप्रोच करके मैंने पचास लाख सॉरी पचास हज़ार की राशि एक बंदा बच्चा जाना चाह रहा था रोमानिया, उसका ये था। तो इस तरह के स्पोर्ट्स के लिए जो लोग कंपटीशन में जाना चाहते थे, जो राशि फल से पीछे रह रहे थे, तो कुछ ना कुछ मदद पालिका की तरफ से करा के दी है और टाइम पे करा के दी है। वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है अजीम जी कि वक्त निकल जाए तो फिर वो चीज़ का फ़ायदा मीठा हो या खट्टा हो नहीं मिल पाता है। तो अगर वक्त पे हो तो सोने पे सुहागा हो जाता है। तो वक्त पे उनको वो राशिफल दिया गया ताकि वो कंपटीशन में जा सकें, और वहाँ से वो मेडल भी लेकर के आए, तो मीरा भाईंदर के लिए गर्व की बात है।
मीरा भाईंदर महानगर पालिका का किस तरह से आपको ये पूरे कार्यकाल में सहयोग मिला?
जी बिल्कुल, मैं तो मानती हूँ कि प्रशासन की जो खूबियाँ हैं मैं बिल्कुल नज़रअंदाज नहीं करूँगी। जब उन्हें कोई काम करने वाला मिलता है और सही दिशा में काम करने वाला मिलता है तो कोई भी काम रुकता नहीं है। मैं उसकी बहुत अच्छी एग्जाम्पल हूँ। कोई भी काम हो हमेशा से हुआ है और आ, आ, कोई भी प्रपोज़ल उनको दिया है तो उसमें पानपट्टे सर थे, संखे जी थे, आ, बहुत सारी चीज़ें हमने नई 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 योजनाएं हमने लेके आई। इसमें अगर आप देखेंगे तो कमिश्नर जी हमारे टाइम पे दो कमिश्नर भी चेंज हुए थे, तो भी उन्होंने शुभेच्छा में पूरा कार्यकाल स्टडी करके उन्होंने ये लिखा है यहाँ पर कि इतनी योजनाएं पहली बार मीरा भाईंदर में की गई। सिर्फ ट्रेनिंग तक हमने सीमित नहीं रखा, हमने कोशिश की कि रोज़गार भी दें। तो सैनिटरी नैपकिन की जो मशीन है वो हम लेकर के आए और वो संस्था को चलाने को देना था, बट कोरोना काल आ गया और हमारी टेन्योर भी ख़त्म हो रही थी, तो अभी आगे प्रशासन को हमने सौंप दिया है। एक पूरी की पूरी फैक्ट्री यूनिट चालू की है जहाँ पर ये कार्य संस्था महिला संस्था द्वारा किया जाएगा और वो बनाएंगे और जो बिक्री है वो भी महिलाओं द्वारा की जाएगी। तो एक रोज़गार उत्पन्न करने का जो माध्यम है वो भी ये समिति ने किया है। दूसरा इंग्लिश स्पीकिंग, बहुत सारी महिलाएं ऐसी आप मान जानेंगे कि पीछे कहीं ना कहीं प्रोफेशनली रह जाती हैं, जो घर बैठी हैं, टच में नहीं है डे टू डे लाइफ के, तो वो उनकी इंग्लिश स्पीकिंग भले उन्हें आती भी हो तो वोकल स्पीकिंग इतनी अच्छी नहीं होती है। तो वो भी मैंने स्टडी किया कि हाँ ये चीज़ अगर महिलाओं को दी जाए ट्रेनिंग में तो बहुत अच्छा होगा। तो दो महीने का वो भी हमारा कोर्स चला कि इंग्लिश स्पीकिंग के कोर्स कराए गए उनको। बहुत सारी महिलाओं ने, क्योंकि वो उसका फंड नया था और मुझे ये करना था, तो कम फंड में हमने वो ट्रेनिंग स्टार्ट की और सक्सेस हुई। आने वाले समय में जो भी सभापति रहेगा उनसे भी यही बात कहूँगी कि आगे वो बढ़ाएं उसको। और ये सारे काम करने में प्रशासन ने बहुत मदद की है और हमेशा पहल करके उसको सराहा है और फंडिंग बोलिए या सैंक्शनिंग बोलिए वक्त पे की है तो ही हम ये सब काम कर पाए हैं।
मीरा भाईंदर शहर की जनता को आप किस तरह से आह्वान करना चाहते? इसमें कई ऐसे लोग हैं जिन्हें पता नहीं कि वो सुविधा हमको महापालिका से मिलती है, महिला बाल कल्याण समिति से मिलती है। किस तरह से आप आह्वान करना चाहेंगे उस शहर की जनता को?
बस मैं यही कहूँगी कि हमेशा आप तक कोई इन्फॉर्मेशन आती है तो वो आप अपने तक सीमित ना रखें। वो इन्फॉर्मेशन को जितनी तेज़ी से आप आगे बढ़ा सकते हैं, पहले तो उसकी तथ्य को जानिए कि ये सही में चल रहा है या नहीं, उपस्थित है या नहीं, चालू है या नहीं। और अगर सही में माध्यम से चालू है और सच है इन्फॉर्मेशन तो उसको अपने तक सीमित नहीं रखिए, क्योंकि शायद किसी ज़रूरतमंद के वो बहुत काम आ सकती है और एक्चुअल यूज़र्स तक हमें, हम तक पहुँचाए। और भी नगर सेवक हैं, पदाधिकारी हैं, प्रशासन है, तो हम तक उन लोगों को लेकर के आएँ ताकि हम उनके पहले प्रहर में मदद कर सकें।
ये थे दीपिका अरोरा जी, जो पूर्व महिला बाल कल्याण समिति के सभापति रह चुके हैं। इन्होंने मीरा भाईंदर शहर की जनता को आह्वान किया है कि ऐसे कई सुविधा है जो महानगर पालिका से मीरा भाईंदर शहर के नागरिकों को प्राप्त होती है, लेकिन नागरिकों को उस चीज़ की जानकारी नहीं होती है और वो जो निधि होती है वो लैप्स होती है। इसलिए मैं मीरा भाईंदर शहर के लोगों से आह्वान करना चाहता हूँ कि आप भी इस तरह की योजना का पूरी तरह से लाभ उठाए। कॅमेरामॅन विनय के साथ अझीम तांबोली, भाईंदर।
मीरा भाईंदर महानगरपालिकेच्या महिला बालकल्याण समितीने गेल्या वर्षामध्ये जे काही म स्तुत्य कार्यक्रम राबवण्यात आले आहेत त्याच्यामध्ये मी खास करून त्याच्यामध्ये टू व्हीलर प्रशिक्षण असो, इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स असो, कौशल्य प्रशिक्षण असो आणि ह्या पद्धतीने ज्या काही योजना होत्या त्या योजना फार चांगल्या प्रकारे राबवल्यात. आणि जे काही योजना होत्या त्या सविस्तर आम्ही महिला बालकल्याण समितीमध्ये सभापती उपसभापती यांच्या मिळून आम्ही चर्चा करून त्या योजना तयार केल्या आणि तयार करून ते प्रशासनाला इम्प्लिमेंट कसं करता येईल, कार्यान्वित कशा केली ही योजना आम्ही ते राबवलं. त्या दृष्टिकोनात आम्ही जेवढे काही एक सव्वा कोटीचा फंड्स होता ते फंड आम्ही पूर्णपणे युटिलाइज करून या शहरातल्या महिला बालकल्याण समितीमध्ये स्थळ स्थळ शहरामधल्या महिला व मुलींना आम्ही न्याय द्यायचा प्रयत्न केला आणि त्याचा प्रकार चांगल्या प्रकारे त्याचा परिणाम आम्हाला दिसून आलेला आहे. आणि एक प्रकारचे आज महिला पंतप्रधान मोदीचं आत्मनिर्भर जे स्वप्न होतं ते स्वप्न आम्ही खऱ्या खऱ्या दृष्टिकोनातून आज ते समर्पित झालेलं आहे.
काय बोलणार तुम्ही सभापतीला ह्या संदर्भात?
या सब आतापर्यंत बऱ्याच मी सभापती उपसभापती बघितल्या, पण ज्या पद्धतीने ज्या दो दोघींनी सभापती उपसभापती ज्या दीपक अरोरा मॅडमनी जी मेहनत घेऊन जे पुस्तक तयार केले, ज्या पद्धतीने माझ्या म प्रशासनाच्या मागे लागून पाठपुरावा करून ज्या योजना रा तयार केल्या आणि राबवल्या त्याबद्दल मी त्यांचं कौतुक करतो आणि त्या पुढील पुढील आट वाटचालीसला मी त्यांना धन्यवाद देतो. Thank you.
Mohan Jagannath Bhandari. मैं वार्ड नंबर 17 जिसमें दीपिका अरोरा जी सभापति थे महिला बाल कल्याण के, सेम वार्ड में हम लोग रहते हैं। उसी दौरान जब सभापति थे दीपिका अरोरा जी, जब 2019 की बात है, जो मुझे इंटरनेशनल खेलने का मौका मिला, उसमें मैंने लाइक एक ब्रॉन्ज मेडल और ये सर्टिफिकेट है।
सेम वही उसी टाइम पे मुझे जो जाना था इंटरनेशनल, और वो फर्स्ट टाइम था मेरा। तो उसी दौरान मुझे कई फाइनेंशियल इश्यूज़ भी आए, उसके लिए मुझे कई लोगों से कांटेक्ट करना पड़ा। उसी में से मैंने दीपिका अरोरा जी से भी कांटेक्ट किया, जो हमारे नगर सेविका है हमारे वार्ड के। तो मुझे पता नहीं था कि स्पोर्ट्स के लिए भी इतना स्पॉन्सरशिप जो भी मिलता है हमारे वार्ड से, यह मुझे पता नहीं था। जब उनसे मैंने बात की तो उन्होंने ये बताया कि ऐसा हमारे वार्ड में होता है, जो स्पोर्ट्समैन के लिए स्पॉन्सरशिप देते हैं, जो भी ट्रैवल एक्सपेंस हो या जो भी हो, जितना भी हो। तो मैं उनकी वजह से मुझे ये पता चला कि स्पॉन्सरशिप होता है स्पोर्ट्स के लिए। उनकी वजह से मैं ये कंपटीशन में जा पाया। मेरा जो ट्रैवलिंग एक्सपेंस था, ऑलमोस्ट अराउंड स्पॉन्सरशिप बोलें तो हम लोग को अराउंड फिफ्टी थाउजेंड तक का मुझे स्पॉन्सरशिप मिला, जिससे मुझे जाने के लिए बहुत हेल्प हुआ। साथ ही मैं अपने टीचर्स को भी थैंक यू बोलूँगा जो मुझे कराटे सिखाते हैं, जिनकी वजह से मैं इतना स्किलफुल बना हूँ। और पंकज अरोरा जी, उन जो दीपिका अरोरा जी के साथ हैं, उनको भी थैंक यू बोलूँगा, और मेरे मदर एंड फादर को भी थैंक यू बोलूँगा। Thank you.
मेरा नाम लता चोरेरा है। मैं मैडम नगर पालिका दीपिका जी के पास आई थी। मेरी मम्मी को कैंसर था, उनके बा, बारे में बात किया मैं मैडम के साथ। तो मैडम बोले मैं अपना एवरीथिंग जो मेरे से हो चुका मैं एमबीएमसी में बात करूँगी, और उन्होंने रियल में मुझे वो सब करके दिया। दो बार मुझे एमबीएम से हेल्प मिली थ्रू दीपिका मैडम के, और वो मुझे बहुत सपोर्टिव हुआ अमाउंट उनके ट्रीटमेंट के लिए। आगे भी मैडम को हम जो भी बोलती हूँ मैं तो शी इज़ कोऑपरेटिव, और बहुत सारी चीज़ों में वो आगे आई हैं। And I am thankful to her कि वो केस में मुझे बहुत वो अमाउंट काम आया।
रचना देवेंद्र सिंह। हाँ, मीरा भाईंदर म्यूनसिपाल्टी से मेरे को दीपिका अरोरा मैडम ने मेरे को हेल्प किया। मतलब मेरे हस्बैंड नहीं थे तो मेरे बच्चों के कॉलेज और स्कूल का फंड जो मिलता है वो करवाया उन्होंने, तो उसके लिए मेरे को बहुत हेल्प मिला मतलब। और अच्छा भी लगा कि बच्चे लोग का कॉलेज का फीस हो गया तो उनका आगे पढ़ाई वगैरह सब अच्छा है। उनका धन्यवाद करती हूँ मैं, और आगे भी अगर कुछ हेल्प चाहिए तो वो करेंगे मेरे को ऐसा।
माझं नाव आहे टेलमा नून, मोठा गाव अलिबागमध्ये राहता. आमचे महिला मंडळ आहे संत तेरेजा वस्ती स्वसंघ. प्रोजेक्टमध्ये आमचा तिसरा नंबर आला. आम्हाला बक्षीस पण भेटलं. दिल्लीला पण जाऊन आलो. नंतर मग दीपिका मॅडमजून शिबिर लावली इथे, आरोग्य शिबिर. ते डोळ्याची तपासणी केली. नंतर मग कॅन्सरचा तपास केला. नंतर मग विजयन भाईंदरला त्यातून एक सभा घेतली. ज्यासाठी दीपा दीपिका मॅडमजून बहु आम्हाला सोय केली आणि आम्हाला जे काय माहिती नव्हतं ती माहिती दिली. म्हणून त्यासाठी दीपिका मॅडमचे आभार मानतो, धन्यवाद देतो.
एक तो मैं आपके माध्यम से ये कहना चाहता हूँ, मीरा भाईंदर की जो महिला बाल कल्याण समिति है वो बहुत ही अच्छा काम कर रही है। हमारी जो सभापति थी दीपिका अरोरा जी, उन्होंने नए नए प्रकल्प इसमें शुरुआत किए, जैसे अम्मी उद्योगिनी, इसमें बहुत बड़ा आ, सेमिनार हो गया। आ, महिला भवन जो बनना चाहिए था इतने साल बना नहीं, उसका प्रपोजल उन्होंने पास करवाया। और आ, जो हॉकर जो बैठते उसमें बीस टक्का महिलाओं को प्राधान्य मिले, ये ऐसे किसी ने सोचा भी नहीं रहेगा, तो वो अच्छा काम किया और आगे चलकर वो अच्छा काम करते रहे, ऐसे मैं उनको शुभेच्छा देती हूँ।